हलो फ्रेंड्स नमस्ते ये हमारा सेकंड वीडियो है इस वीडियो के जरीए मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपने अपने फिंगर्प्रिंट समय देने हैं ब्रेन रिपोट के लिए आपके फिंगर्पिंट्स वहत है तो थोड़ा सा उसका प्राउसस समझ ले कि आपको कैसे फिंगर्पिंट्स देने हैं ुसके लिए आपको एक अंडुर्वाइड फौन चाहिए android enabled phone चाहिए और आपकी यह detail चाहिए हमें मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपका नाम, father name, date of birth, marital status, address, आपका contact number इस तरीके से आप left brain core L1, L2, L3, L4, L5, R1, R2, R3, R4, R5 L1 को हम thumb को हम L1 बोलते हैं, यह L2, L3, L4, L5, R1, R2, R3, R4, R5 सबसे पहले आप Google Play Store में जाएंगे, सबसे पहले आप Google Play Store में जाके, वहाँ पे search बार पे आप type करेंगे, search बार पे आप type करेंगे, finger print log real, इसको हम search करेंगे, जैसे हम search करेंगे, थोड़ा सा scroll down करेंगे, तो आपको एक application नजर आएगी, FP solution की तरफ से, color logo है इसका fingers का, इसको हम click करेंगे, click करने के बाद आप इसको install कर लेंगे, यह मेरे mobile में already install है, आप इसको install कर लेंगे, जब यह install हो जाएगी तो आप इसको open करेंगे, यह application इस तरीके से open हो जाएगी, application open करने के बाद फिर हम fingers पे जाएगे, फिंगर जहां भी लिखा हुआ है फिंगर के बाद इसको इस तरीके से हम लोग continue to enroll पे आ जाएंगे यहां पे selective फिंगर लिखा हुआ हम लोग थंब को select करेंगे पहले यह हमारा L1 है प्रिंट देने के लिए आपने अपने थंब की position ऐसे रखनी है है ऐसे इस तरीके से तो यह अपने आप प्रिंट ले लेगा सिर्फ आपको जो अपनी फिंगर्स है वो green line के center में रखनी है click वो अपने अप कर लेगा आपने कुछ नहीं करना बिल्कुर थंब को center में रखेंगे तो अपने आप इस तरीके से click कर लेगा थंब की यह position होगी अपने आप से वह पिच्चर क्लिक ले लेगा इस तरह करते करते वह साथ प्रिंट लेगा इस तरीके से वो अपने आप ही आपकी picture click करता रहेगा यह आपकी थंब की position है left की इस तरीके से आपका थंब रहेगा यह अपने आप से प्रिंट लेता रहेगा जब seven prints हो जाएंगे तो यह अपने आप आपको print show करेगा आपके यह आपका left finger का print आ गया अब आप इसका screenshot लेंगे मेरे mobile पे यहाँ पे screen capture का option है screen capture पे जाके आप इसको save करेंगे जैसे आप save करेंगे यहाँ पे time save होगा 413 तो यहाँ पे आप note करेंगे L1 के आगे note करेंगे 413 वो automatically आपके mobile पे save हो जाएगा next print लेने के लिए आप एक बार backspace से back आएंगे फिर आपकी finger का ये इस तरीके से position होगा और आप इस तरीके से उसको उसकी एक picture क्लिक करेंगे जैसे आप picture क्लिक करेंगे वो again आपको एक print शो करेंगा अगे आप उसका screenshot लेंगे screenshot लेने के बाद वो फिर से आपको time बताएगा 413 यहाँ पे आप again 413 लिख लेंगे फिर next finger same position again आप इसका screenshot लेंगे screenshot लेने के बाद यह again इसका time देखो change हो गया है 414 यहाँ पे आप 414 लिख देंगे next finger पहली बार जब आप finger का प्रिंट लेंगे तो वो आपको वो आपके साथ प्रिंट लेगा उसके बाद एक एक प्रिंट लेगा again हम इसको save करेंगे screenshot लिया और save किया 414 यह application android पे android store पे वेलेबल है last finger अगेन आप इसको save करेंगे 450 अब हमने right finger के प्रिंट दिने है तो उसके लिए start over पे जाएंगे दुबारा start over पे जाके दुबारा हम continue to unroll उसके बाद right hand का thumb अब right thumb की यह यह position है कि इस तरीके से आप अपना कि प्रिंट ले लेंगे कि इसी तरीके से वह प्रिंट लेता रहेगा यह position है right right hand की right thumb की आपकी जो finger है यह दोनों के center में बताया भी होगा यहां पे कि फिंगर पिंट्स आपको बहुत अच्छे से देने हैं कि रिपोर्ट आपकी सारी इसी के ऊपर डिपेंड है तो करीब है आप जब हमें फिंगर पिंट्स दें तो ज्यादा जल्दी ना करें लास्ट प्रिंट यह उसने 7 प्रिंट लिए आपके और यह आपका प्रिंट शो कर दिया अब आप इसको अगेन सेव करेंगे सेव करने के बाद आप पर टाइम आया 4.16 तो यहां पे आप सेव कर लेंगे 4.16 उसके बाद दुबारा बैक स्पेस से बैक अब यह पोजिशन है राइट हैंड की यह फिंगर हम यहां पे फिंगर को रुखा और यह इसने दुबारा प्रिंट लिया अगेन हम इसको सेव करेंगे 4.17 नेक्स्ट फिंगर एक बार बैक स्पेस से बैक उसके बाद नेक्स्ट फिंगर समटाइम्स कई लोगों के प्रिंट ऐसे इतने इजी ली नहीं आते तो उनको हम लोग रिकमेंड करते हैं कि आप हाथों पे कोई भी कोल्ड क्रीम लगा लें 4.17 किसी के प्रिंट अगर कलियर ना आ रहे हों तो वो हाथों पे कोल्ड क्रीम भी लगा सकते हैं again backspace